नमस्कार दोस्तों, मैं स्वप्निल। आज 12 सितंबर 2022। आज हम बात करेंगे देश में धान उत्पादन में कम होने की संभावना पर। देश में खरीफ सीजन 2022 के लिए धान के रकबे और उत्पादन में संभावित कमी लगभग 6 प्रतिशत है। 2021 में खरीफ के लिए अंतिम रकबा 403.58 लाख हेक्टेयर था। कृषि मंत्रालय से प्राप्त जानकारी अनुसार अभी तक 325.39 लाख हेक्टेयर का रकबा कवर किया जा चुका है। घरेलू उत्पादन में 60 से 70 एलएमटी अनुमानित उत्पादन कमी का अनुमान है, लेकिन कुछ क्षेत्रों में अच्छी मानसून वर्षा के कारण उत्पादन हानि घटकर 40 से 50 एलएमटी तक सीमित रह सकती है। चावल की घरेलू कीमतों में वृद्धि का रुझान दिखाई दे रहा है और धान के लगभग 10 एमएमटी कम उत्पादन के अनुमान और पिछले वर्ष की समान अवधि की तुलना में गैर बासमती के निर्यात में 11 प्रतिशत की वृद्धि के कारण इसमें तेजी जारी रह सकती है। तथापि पिछले वर्ष के 212 एलएमटी के निर्यात के साथ ऐसा कहा जा सकता है कि भारत अभी भी चावल उत्पादन में अधिशेष है। तो तिलहन, दलहन, मसाला, सोना, चांदी या कच्चे तेल पर विशेष रिपोर्ट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए हुए हैं। Ajayastromoneyguru देश का पहला एस्ट्रो फाइनेंशियल डिजिटल चैनल है जो बयालीस कमोडिटीज पांच मार्केट पर लगातार अपडेट विश्लेषण देता है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। किसी भी अग्रिम विशेष रिपोर्ट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए हुए हैं।